शिरी जगदंबा पोलिमर्स लिमिटेड इस कम्पनी को हमने 700 और 900 के लेवल पर कवर किया था फिलाल शियर का करेंट मार्किट प्राइज 1349 आई होप लेवल तो पक्का आप सभी के अचीव हुए होंगे इसमें किसी तरह का कोई शक नहीं ना क्रिटिसाइज करने जैसा कॉटर तू कॉटर कमपनी काफी अच्चा परफॉर्म कर रही है कॉटर वन में कमपनी को 16 क्रोड का नेट प्रोफिट हुआ लास्ट कॉटर कंपेरिजन से सेल्स भी काफी अच्ची रही operating profit इस बार 20 क्रोड का हुआ company का primary business technical textile, geo textile और उससे जुड़े products में है जहाँ पर ये woman and non-woman fabrics और bags की manufacturing करते है more than 80% of production ये export करते हैं USA, Europe और दूसरी countries में फिलाल तो company 1000 metric ton पर month की capacity पर काम करती है लेकिन इनके next 5 years का target इसको double कर 2000 metric tons करने का है year to year profit की growth काफी शांदार रही जो आप देखी रहे होंगे 2010 में net profit 1 crore का था और फिर ये profit की consistency maintain रही बढ़ते हुए profit के साथ promoters की educate holding 73.16% की है दूसरी और domestic institution की 4.67% की holdings देखने को मिली pros और cons की बात करें तो फिर last 5 years का CAGR काफी अच्छा रहा 52.50% return on capital employed 38.3% return on equity 36.4% और earning per share 57.2 है दूसरी और stock अपनी book value से 8.90 times trade करता दिखा जो की cons के अंडर आता है 1181 crore की market क्या वाली company share के chart को जब आप देखेंगे तो फिर मेरे point of view से कई गुना तक का return हमने या से कमाया लेकिन अब गिरावट होना लाजमी है गिरावट के साथ ये sport बनता आया है वैसे market में ज़्यादतर share down की तरफ है company के growth और expand होने के chances काफी ज़्यादा है जरूरी नहीं होता बार बार आप सिर्फ एक ही share को पकड़े market में काफी अच्छे shares है हो सके तो फिर आपको diary के अदर डाल लेनी चाहिए मेरे लिए तो ये काफी beneficial रहती है अगर इस company में कोई loss की position पर खड़ा है शायद अपर circuit के time buy किये हो तो फिर उसको लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है तो comment box खुला है बाकी मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye and take care